हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास में हम लोगों ने एल्किन्स जो है वो कंप्लीट कर लिया था। अब बात कर रहे हैं हम लोग किसकी, एल्काइंस की। तो एल्काइन आप लोग सिंपल से जानते हो कि सी ट्रिपल बॉन्ड सी जहाँ पे प्रेजेंट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एल्काइन बोलते हैं। सिंपल सा कंपाउंड होता है हमारे पास में। अब इसके अंदर बात करते हैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन की सबसे पहले, ठीक है। तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या है हमारे पास में, बहुत सारे मेथड्स हैं। तो एक जैसे मेथड हम लोग पढ़ते हैं कि आप कोई कार्बाइड्स जो होते हैं ना, कार्बाइड्स को अगर आप हाइड्रोलिसिस करवाते हो तो उसके थ्रू हमारी जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या बनती है, एल्काइन बनती है। जैसे फर्स्ट नंबर हम लोग यूज कर सकते हैं, जैसे सी एस सी टू की रिएक्शन करा दी हम लोगों ने two moles of H two O के साथ में, ये इसका हाइड्रोलिसिस करवा दिया। तो जैसे ही आप इसका हाइड्रोलिसिस कराते हो तो C H triple bond C H and C A O H whole twice, ये कंपाउंड बनेगा सीधा सिंपल सा कार्बाइड का हाइड्रोलिसिस, ठीक है। आप चाहो तो इसकी जगह पर कंपाउंड यूज कर सकते हो M G two C three, और यहाँ पर मान लो four moles of H two O के साथ में हाइड्रोलिसिस करवा दिया, तब भी प्रोडक्ट क्या बनने वाला है, C H three C triple bond C H और साथ में बनेगा two moles of M G O H whole twice. तो कार्बाइड्स का जब आप मैग्नीशियम हो चाहे कैल्शियम के कार्बाइड हो, उनके हाइड्रोलिसिस करवाते हो तो क्या बनता है, एल्काइन बनती है। एल्काइन जो होती है वो दो टाइप की है, एक हमारे पास होती है टर्मिनल एल्काइन और एक हमारे पास में होती है नॉन टर्मिनल एल्काइन। ये एल्काइन कैसी है, टर्मिनल है, और अगर इधर आर ग्रुप होता तो वो कहलाती है नॉन टर्मिनल एल्काइन। बात समझ में आ रही है? तो जो टर्मिनल एल्काइन का हाइड्रोजन होता है ना, ये एसिडिक नेचर का होता है, it is highly acidic in nature. तो अगर आपने इसकी बेस के साथ रिएक्शन करवा दी ना, तो ये H प्लस बाहर आ जाएगा और सॉल्ट बना के रह लेगा। बात समझ में आ रही है? एक तो तरीका ये है, आप कार्बाइड्स का हाइड्रोलिसिस कर दो। दूसरा तरीका हमारे पास में क्या है, दूसरा तरीका है जैसे कोल्बे इलेक्ट्रोलाइटिक सिंथेसिस। आप क्या कर लो, सोडियम मेलेट या sodium fumarate, C O O minus N A plus, C O O minus N A plus, इसका कोल्बे इलेक्ट्रोलाइटिक सिंथेसिस करवा दिया। अब ये सिस डायरेक्शन में है तो मेलेइक एसिड से बना हुआ है, ट्रांस में होता तो फ्यूमेरिक एसिड से होता। तो जब आप इसका हाइड्रोलिसिस ये इलेक्ट्रोलिसिस कराते हो तो ये हमारा एल्काइन बन जाएगा, सीधा सिंपल सा। आप चाहो तो इसकी जगह कंपाउंड ये भी यूज कर सकते हो, C O minus N A plus C H C O minus N A plus. This is sodium malate and this is sodium fumarate. तो इसका जब आप कोल्बे इलेक्ट्रोलाइटिक सिंथेसिस कराओगे तो अगेन इससे कंपाउंड क्या बनेगा, ये एक फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से चलने वाली रिएक्शन थी, ठीक है, जो हम लोग एल्केन के साथ में पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। तो एक तो तरीका ये है हमारे पास में। इसके अलावा हमारे पास तरीका होता है क्या, एलिमिनेशन रिएक्शंस के थ्रू।
कैसे? थर्ड नंबर है हमारे पास में एलिमिनेशन रिएक्शंस के थ्रू। एलिमिनेशन रिएक्शन में क्या होता है, आप चाहे तो विसिनल डाई हेलाइड लो, चाहे आप जेमिनल डाई हेलाइड लो, डाई हेलाइड्स के एलिमिनेशन रिएक्शन के थ्रू। तो इस रिएक्शन को बोलते हैं डाई डीहाइड्रो हेलोजिनेशन रिएक्शन। तो सी नेम यहाँ पे क्या लिख रहा हूं मैं, डाई डीहाइड्रो हेलोजिनेशन रिएक्शन। और ये रिएक्शन कैसी होती है, एलिमिनेशन रिएक्शन होती है। विसिनल लो चाहे जेमिनल लो, देखो R C H C H two, मान लो यहाँ पे दो हेलोजन्स हैं, ठीक है, तो जब पास पास वाले कार्बन पे होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, विसिनल डाई हेलाइड। आप चाहो तो यहाँ पर जेमिनल डाई हेलाइड भी ले सकते हो, इस तरीके का, ये इस टाइप का जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, this is geminal dihalide. तो this is vicinal and this is geminal. आप चाहे जेमिनल लो चाहे विसिनल लो, दोनों ही केस में क्या होता है, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। नाम से समझ में आ रहा है, डाई मतलब दो, डी मतलब बाहर निकलना, हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन एंड हेलोजन। तो दो मोल एच एक्स के मॉलिक्यूल क्या हो जाएंगे, बाहर निकल जाएंगे, इसलिए इस रिएक्शन को नाम दिया गया है डाई डीहाइड्रो हेलोजिनेशन रिएक्शन। और ये रिएक्शन कैसी है, एलिमिनेशन रिएक्शन है, एक तरफ से एच और एक तरफ से एक्स। हम लोगों ने ई टू रिएक्शन पढ़ी थी, अगर आप लोगों को याद हो तो। स्ट्रॉन्ग बेस के साथ में हम लोग रिएक्शन कराते हैं, एलिमिनेशन रिएक्शन एक ही स्टेप में होता है, एक तरफ से एच बाहर निकलता है और एक तरफ से हेलोजन बाहर निकलता है, तो माइनस एच एक्स हो जाएगा दो मोल, दो बार ई टू रिएक्शन करवानी पड़ेगी। तो जब आप इस कंपाउंड में फर्स्ट टाइम ई टू करवाते हो, फर्स्ट ई टू, तो रिएक्शन किसके साथ में होगी, किसी बेस के साथ में। तो बेस के साथ में जब आप हीट करोगे तो फर्स्ट टाइम जब ई टू रिएक्शन होगी तो एक तरफ से एच और एक तरफ से एक्स बाहर निकलेगा, तो कंपाउंड क्या बनेगा, R C H X double bond C H two, minus H X हो जाएगा। क्यों, इसमें भी सेम केस, इधर से एच और इधर से एक्स, माइनस एच एक्स कराओगे तो यहां से बनेगा R C H X double bond C H two, एक मोल एच एक्स बाहर आ गया। तो एक तो एल्किन बनी पहले, फिर एक बार और सेकेंड ई टू रिएक्शन कराओगे तो एक बार ई टू रिएक्शन करा दी तो आगे वाली ई टू करवाने के लिए थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग बेस लेना पड़ेगा। कारण क्या है कि यहाँ पे ये जो लोन पेयर है वो पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर के अंदर है, बात समझ में आ रही है ना। तो ये पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आने की वजह से थोड़ा जो सेकंड बेस हम लोग यूज करते हैं एलिमिनेशन के लिए वो थोड़ा सा कंपेरेटिवली ज्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है। तो सेकेंड टाइम जब हम लोग ई टू करवाएंगे तो माइनस एच एक्स होगा अगेन, यहां पर भी minus H X, this is first E two.
तो दोनों ही बार हम लोग क्या कर रहे हैं, बेस के साथ में हीट कर रहे हैं, दो बार एलिमिनेशन रिएक्शन करवा रहे हैं। तो यहाँ से H और यहाँ से X, यहाँ से H और यहाँ से X, तो क्या बन गया R C triple bond C H. इसमें क्या बन गया R C triple bond C H. दो बार एलिमिनेशन रिएक्शन करवाने पर भी क्या बन जाता है, एल्काइन बन जाती है। बात समझ में आ रही है? रिएजेंट्स क्या क्या यूज कर सकते हैं? रिएजेंट्स आप जैसे क्या क्या लिखा सकता है, जैसे एल्कोहलिक KOH लिखा हो सकता है, या फिर कई बार वो ऐसे भी लिख देते हैं सॉलिड KOH, समझ में आ रहा है? या थर्ड नंबर हमारे पास में रिएजेंट हो सकता है NaNH2। NaNH2 बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस होता है, ध्यान रखना। या फिर हमारे पास में एक सबसे बढ़िया रिएजेंट है alcoholic KOH followed by NaNH2। ये सबसे बेस्ट है कि भाई पहले KOH थोड़ा सा कंपैरेटिवली वीक है और उसके बाद में हमने NaNH2 ले लिया जो कंपैरेटिवली ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो alcoholic KOH followed by NaNH2, it is the best combination जो दो बार E2 करवाने के लिए काम में आ जाएगा। ठीक है, तो आप E2 reaction के थ्रू भी क्या कर सकते हो, एलिमिनेशन करवाकर एल्काइन का फॉर्मेशन कर सकते हो। यहां पर एक पॉइंट याद रखना कि जब आप बेस को एक्सेस में ले लेते हो, बात समझ में आ रही है ना, एक्सेस में बेस लेते हो तो कोई नॉन टर्मिनल एल्काइन जो है वो क्या हो जाती है, टर्मिनल एल्काइन में कन्वर्ट होती है और फाइनली टर्मिनल एल्काइन जो है वो एसिडिक हाइड्रोजन लॉस करके सॉल्ट बना लेती है। बात समझ में आ रही है? और जब आप कभी टर्मिनल एल्काइन लेते हो तो टर्मिनल एल्काइन जो है वो वापस से क्या कर लेती है, नॉन टर्मिनल में कन्वर्ट हो जाती है। बात समझ में आ रही है? जब आप एक्सेस ऑफ बेस यूज करते हो तो ये एक रीअरेंजमेंट रिएक्शन है, तो इसका ज्यादा कोई यूज नहीं है हमारे लिए, तो आप लोग इसको बस पॉइंट को याद रखें। When dihalides are treated with excess of base, तो जब टर्मिनल एल्काइन है वो नॉन टर्मिनल में कन्वर्ट हो जाएगी, और अगर नॉन टर्मिनल है तो वो टर्मिनल में कन्वर्ट होती है और टर्मिनल के बाद सॉल्ट बन जाता है। नॉन टर्मिनल से टर्मिनल देन सॉल्ट, और अगर टर्मिनल है तो वो सिंपल सी नॉन टर्मिनल में कन्वर्ट हो जाती है। तो जो प्रोडक्ट बनता है वो अलग हो जाएगा, ध्यान रखना। समझ में आ रही है? जहां से एच एक्स बाहर निकला वो रीअरेंज करके शिफ्ट हो जाता है। तो ये आप लोग बस पॉइंट ही याद रखें। अब इसके बाद में हम लोग, अ, जो एल्काइंस हैं इसके अंदर एक मेथड और है, दैट इज जब आप, अ, डी हेलोजिनेशन करवा देते हो, किसका, टेट्रा हेलो एल्केन का। एक मेथड और है, फोर्थ नंबर में यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, अ, फोर्थ मेथड यहाँ पर लिख देता हूँ। Fourth method is dehalogenation. Dehalogenation किसका, टेट्रा हेलो एल्केन्स का। तो टेट्रा हेलो एल्केन्स क्या हो गए, जैसे मान लो आपके पास में इस टाइप का कंपाउंड है, ये तो इसको अगर आपने जिंक डस्ट के साथ में हीट कर दिया ना, या जिंक डस्ट एसिटिक एसिड या अल्कोहल के साथ, इथेनॉल के साथ में, तो जैसे ही आप जिंक डस्ट के साथ में हीट करते हो इस कंपाउंड को, तो यहाँ से भी क्या बन जाता है, C triple bond C H, ये इस टाइप का कंपाउंड बन जाएगा। ठीक है, ये टेट्राहेलो एल्केन था, टेट्राहेलो एल्केन को जिंक डस्ट के साथ में हीट करने पर आपका क्या बनता है, एल्काइन का फॉर्मेशन होता है। तो ये भी सिंपल सा प्रोसेस है। तो ये तीन चार तरीके हैं हमारे पास में कोई एल्काइन को बनाने के। बात समझ में आ गई। अब हम लोग बात करते हैं इसकी जो रिएक्शंस होती है एल्काइन की, केमिकल रिएक्शंस, वो कौन कौन सी। एल्काइन में ज्यादा कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है और बहुत कुछ सिमिलर है किसके, एल्कीन के। तो इसमें भी हमें चार टाइप का एडिशन पढ़ना है। कौन कौन सा, addition of H X, addition of H two O, addition of X two and finally is addition of H O X. बात समझ में आ गई। तो अब हम लोग पढ़ रहे हैं electrophilic addition reaction of alkynes. कुछ रिएक्शन तो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं क्या, कि जैसे जो टर्मिनल एल्काइन होती है वो सोडियम मेटल टेस्ट पॉजिटिव देती है, है ना, पीओसी के साथ में हम लोगों ने कुछ इसके टेस्ट पढ़े थे, इसकी एसिडिटी ऑफ टर्मिनल एल्काइन। अभी हम लोग बात कर रहे हैं इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। इसमें फर्स्ट नंबर हम लोग पढ़ रहे हैं that is addition of H X. H X का एडिशन पढ़ना है, जैसे एल्कीन में पढ़ा था वैसे ही हमारा एल्काइन में हो जाएगा। चारों पढ़ने हैं हम लोगों को। तो कैसे होगा, मान लो जैसे हमारे पास में कोई ट्रिपल बॉन्ड है, ये ट्रिपल बॉन्ड हो गया, इसकी रिएक्शन मैंने करा दी किसके साथ में, एच एक्स के साथ में। तो हमें पता ही है किसके साथ किसमें कन्वर्ट होता है, H plus and X minus में। तो वही मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग एडिशन हो जाएगा, इलेक्ट्रोफाइल कहां पर, लेस क्राउडेड साइड पे और न्यूक्लियोफाइल मोर क्राउडेड पे। तो first mole of H X का जब एडिशन होगा तो इधर एच और इधर एक्स, तो आर सी, इधर तो आ गया एक्स डबल बॉन्ड और सी एच टू, एक तरफ एच ऐड करवाया और एक तरफ एक्स ऐड करवाया। मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो हो रहा है अभी भी, ठीक है। अब वापस इसके अंदर एच एक्स का एडिशन होगा, second mole of H X, तब क्या हो जाएगा बताओ, इसके अंदर अगेन एच प्लस और एक्स माइनस, हम्म, तो जब सेकंड एच प्लस और एक्स माइनस का एडिशन होगा तो अब मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग वही चीज, लेस क्राउडेड साइड पे हाइड्रोजन और मोर क्राउडेड साइड पे हेलोजन। और दूसरी बात, यहाँ पे जब कार्बोकेटाइन बनेगा ना, जब इधर H प्लस ऐड होगा तो इधर इस हेलोजन का कंपेरेटिवली थोड़ा सा प्लस एम भी मिल जाता है, इसलिए जो दूसरा हेलोजन है वो कहां पर आएगा, इसी कार्बन पर। तो यहां से कंपाउंड क्या बनेगा, R C X X and C H three. क्या प्रोडक्ट बना, जेमिनल डाईहेलाइड। तो जब आपको विसिनल डाईहेलाइड बनाना होता है तो किसी एल्कीन पर एक्स टू का एडिशन करवा दो। बात समझ में आ गई। जब जेमिनल डाईहेलाइड बनाना तो क्या करा, एल्काइन पर एच एक्स का एडिशन करवा दो, तो उससे जेमिनल डाईहेलाइड बन जाएगा। प्रोडक्ट याद रखो, सीधा सिंपल सा प्रोसेस है, कुछ नहीं।
एल्काइन के ऊपर एच एक्स का एडिशन, एक ही कार्बन के ऊपर मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग दो हेलोजन अटैच करवा देने। जैसे मान लो कंपाउंड है P C, P H C triple bond C H और इसके अंदर एच सी एल का एडिशन करवाया तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, P H C C L C L and C H three. Simple सा प्रोसेस, कोई दिक्कत है इसमें? नेक्स्ट पढ़ते हैं। सेकंड नंबर है हमारे पास में एडिशन ऑफ एच टू ओ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। इसके अंदर क्या होता है, दो मेथड्स हैं। जैसे एक तो हमारे पास ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन पड़ा था, उसी के सिमिलर प्रोसेस है, ठीक है ना। आ, मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, H प्लस की प्रेजेंस में उसका मर्क्यूरेशन करा के बाद में डीमर्क्यूरेशन करवा लेते हैं, ठीक है ना। तो दोनों स्टेप्स पढ़ लेते हैं। एक है हमारे पास में hydration of alkyne in presence of dilute H two S O four and H G S O four. First reagent यहां पर लिख रहा हूं, क्या रिएजेंट है, H two S O four dilute H two S O four plus H G S O four. Hydration of alkyne in presence of dilute H two S O four in and H two S O four, sorry H G S O four. या इसकी जगह पर आप लिखा हो सकता है H G two plus ion और साथ में एच थ्री ओ प्लस भी लिखा हो सकता है, ये भी कॉम्बिनेशन लिखा हो सकता है। या फिर इसकी जगह पर अल्टरनेटली और क्या लिख सकते हैं, H G two plus in presence of dilute H two S O four. ये ऐसे भी लिख के आपका रिएजेंट छोड़ सकते हैं। तो तीनों रिएजेंट लिखे हुए हो तो उससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, कुछ नहीं है, सिंपल सा प्रोसेस है। एल्काइन का क्या हो जाएगा, हाइड्रोलिसिस हो जाएगा, हाइड्रेशन हो जाएगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल की बात करते हैं, R C triple bond C H, इसके अंदर हम लोगों ने क्या करा, H G S O four in presence of dilute H two S O four, ये हम लोगों ने रिएजेंट यूज करा। तो याद क्या रखना, मैकेनिज्म इतना दिमाग में रखने की जरूरत नहीं है, प्रोडक्ट बनाना आना चाहिए और रिएजेंट पहचान में आना चाहिए। किसी भी एल्काइन में अगर ये रिएजेंट लिखा हुआ है तो ये भी एक तरह का ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन प्रोसेस है, ठीक है। कुछ नहीं करना है आपको, मैं यहां पे लिख देता हूं put C double bond O. भाई जब एल्कीन थी तो उसमें OH लगाया था हम लोगों ने, वन इन से वन ऑल या वन इन से टू ऑल बनाया था। ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन में वन इन से टू ऑल बनाया था, तो यहां पे भी वन इन से ऑल की बजाय ऑन बन जाएगा, मतलब कीटोन बनाना है इस बार। बात समझ में आ गई? तो put C double bond O at more crowded carbon, simple सा प्रोसेस। मोर क्राउडेड कार्बन कौन सा है, ये वाला, पाई बॉन्ड्स हटा दो। एल्कीन अगर होती तो यहाँ पे OH लगाते और इधर हाइड्रोजन, यहाँ पे C डबल बॉन्ड O लगा दो और इधर हाइड्रोजन, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, R C double bond O, ये C double bond O more crowded पे और बाकी सी एस, मतलब कीटोन बनेगा। तो ये कीटोन का मेथड ऑफ प्रिपरेशन सिंपल सा। एल्कीन होती तो क्या बनता, यहाँ पे OH आ जाता, बस यही डिफरेंस है, ठीक है। मैकेनिज्म सिंपल सा देखो, सबसे पहले H G two plus ion है हमारे पास में, H G S O four से मिला, तो ये एल्काइन जो है वो क्या करेगी, मार्कोनिकोव रूल से एच जी टू प्लस को अटैच करवाएगी। तो यहाँ से कंपाउंड क्या बनेगा, R C H double bond C H two, sorry C H, और इसके ऊपर बन गया एच जी प्लस। अब इसके ऊपर लॉन पेयर भी है, तो ये लॉन पेयर फटाफट से यहाँ कैटायन बनने से पहले ही क्या कर देगा, अटैक कर देगा। वही cyclic cation NCC plus mechanism, ठीक है। तो यहाँ से कंपाउंड क्या बना, देखो R C H double bond C H H G two plus आ जाएगा अगेन, ये कंपाउंड बन गया। ये हमारा है इंटरमीडिएट, ये तो हुआ इसका मर्क्यूरेशन, ठीक है। अब हमारे पास में एच टू है, ये इसके ऊपर अटैक और इधर से ये बाहर एच जी, तो यहाँ से कंपाउंड क्या बन जाएगा, मतलब बेसिकली आप जब dilute H two S O four डालोगे ना तो वो क्या कर देगा, डीमर्क्यूरेशन करवा देगा। ये तो मर्क्यूरेशन था और बाद में डीमर्क्यूरेशन, तो यहाँ से कंपाउंड बन जाएगा R C H O H double bond C H और एच जी। ये तो हो गया मर्क्यूरेशन का प्रोसेस, ठीक है, एंटी एडिशन वाला वही सिंपल सा। अब इसके अंदर आपने H two S O four डाल दिया, तो ये क्या करवा देगा, डीमर्क्यूरेशन। डीमर्क्यूरेशन कैसे करवाएगा, देखो एच जी को बाहर हटा के उसकी जगह पे हाइड्रोजन, तो यहाँ से कंपाउंड क्या बनेगा, R C H O H, sorry ये एच नहीं आएगा, R C double bond C H two. ये कंपाउंड क्या बन गया, एक देखो इनोल बना। इनोल को, इनोल का मतलब क्या हो गया, डबल बॉन्ड, मतलब ईन के ऊपर O H, that is known as enol. अब ये कंपाउंड क्या करेगा, टोटोमेरिज्म कर लेगा। आप लोगों ने टोटोमेरिज्म तो पढ़ रखी होगी। टोटोमेरिज्म कैसे होती है, इसका लॉन पेयर इधर आएगा और इधर से एच बाहर निकलेगा, तो ये बॉन्ड इधर शिफ्ट होके यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। जहाँ पे हाइड्राइड हाइड्रोजन शिफ्ट होता है, प्रोटॉन शिफ्ट होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, टोटोमेरिज्म। बात समझ में आ रही है कैसे हो रहा है? देखो ये एच, ये लॉन पेयर जब इधर आएगा तो यहाँ डबल बॉन्ड और ये पाई बॉन्ड इधर शिफ्ट होकर नेगेटिव चार्ज क्रिएट करवाएगा और वही एच प्लस यहाँ पर आकर अटैच हो जाएगा। तो ये टोटोमेरिज्म करके इस कंपाउंड में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। तो एग्जाम्पल देखो आप लोग, जैसे C H three C triple bond C H, ये एक एल्काइन है। इस एल्काइन की रिएक्शन हमने, अ, H G S O four in presence of dilute H two S O four करवा दी। कुछ नहीं करना है, मोर क्राउडेड कार्बन पर सी डबल बॉन्ड ओ, तो C H three C double bond O C H three, acetone बन गया। अगर मान लो आपके पास में कंपाउंड है P H C triple bond C H, यही रिएजेंट अगर हम लोग यूज करते हैं तो अगेन क्या करना है, P H C double bond O C H three, acetophenone भी बन गया। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रोजन मतलब हाइड्रेशन, मतलब, अ, hydration in presence of dilute H two S O four and H G two plus ion. बात समझ में आ गई? तो एक तो मेथड ये याद रखना है आप लोगों को जो सिमिलर है किसके, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन की तरह। एक मेथड इसमें और है हमारे पास में, कौन सा, जो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन के सिमिलर है, ठीक है, वो भी हम लोग लिख लेते हैं। सेकंड है हमारे पास में हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। देखो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन का रिएजेंट क्या था हमारे पास में, फर्स्ट नंबर था B two H six in presence of T H F followed by H two O two O H minus, ये हमारे पास में रिएजेंट था। एग्जाम्पल लेते हैं कि R C triple bond C H, ये हमारे पास में एक एल्काइन है, ठीक है, और इस एल्काइन की हम लोग रिएक्शन करवा रहे हैं किसके साथ में, hydroboration oxidation B two H six T H F के साथ में, ठीक है, एच बी ओ करवा रहा हूं मैं। तो आपको क्या करना है, यहां लिख देता हूं, put C double bond O at less crowded carbon. बस बहुत ही माइनर सा फर्क है। पिछले वाले रिएक्शन में मोर क्राउडेड कार्बन पे C double bond O put कर दिया था, इस बार लेस क्राउडेड कार्बन पे C double bond O put कर दो तो वहां पे कीटोन बना था, यहाँ पे एल्डिहाइड बन जाएगा, सिंपल सा। तो देखो R C H two C double bond O and H, ये मोर क्राउडेड था, ये लेस क्राउडेड है, इसके ऊपर सी डबल बॉन्ड ओ जोड़ दिया, ये प्रोडक्ट बन गया। मैकेनिज्म सिंपल सा है, पहले बी एच थ्री के साथ में रिएक्शन करेगा, वही मार्कोनिकॉफ के according, sorry anti Markovnikov overall हम लोग बात करते हैं, तो इधर बोरोन जुड़ेगा तो कंपाउंड क्या बनेगा, आर सी एच, इधर हाइड्रोजन और इधर boron, double bond C H, और यहाँ पे बन जाएगा बी एच टू, ये बन जाएगा। फिर आगे और फर्दर ये दो बार और रिएक्ट कर सकता है, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड हम लोगों ने एल्कीन में लिखे थे प्रोडक्ट्स, उसी तरीके से यहाँ पर भी बनेंगे। और अब इस कंपाउंड के अंदर आप क्या कर दो, H two O two O H minus, समझ में आ रहा है बात, तो ये ऑक्सीडेशन हो जाएगा, तो यहाँ से कंपाउंड बन जाएगा R C H double bond C H two O H, ये बना। अब ये इनॉल है, तो ये इनॉल अगेन क्या कर लेगा, टोटोमेरिज्म। तो जैसे ही इसमें टोटोमेरिज्म होगी, इसका लोन पेयर इधर आके ये बॉन्ड इधर शिफ्ट करेगा और हाइड्रोजन यहाँ से हटके यहाँ आ जाएगा, तो कंपाउंड क्या बन गया, ये वाला। एग्जाम्पल देखो, जैसे C H three C double bond C triple bond C H, अगर आप इसमें H G S O four H two S O four के साथ रिएक्शन कराते तो एसीटोन बनता। अब अगर मैं B two H six T H F H two O two O H minus के साथ रिएक्शन कराता हूं तो लेस क्राउडेड कार्बन पर क्या कर दिया, C double bond O put कर दिया, तो ये बन गया एल्डिहाइड, सिंपल सा। उसी तरीके से P H C triple bond C H, ये रिएजेंट, तो P H C H two C double bond O and H, ये हो गया आपका हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। अब दो मेथड्स और हैं, वो भी हम लोग लिख लेते हैं। थर्ड नंबर है हमारे पास में एडिशन ऑफ एक्स टू। अब ये बिल्कुल सिंपल सिंपल्स हैं, जैसे हम लोगों ने एल्किन में पढ़े थे वैसे ही यहाँ पर कर रहे हैं। तो अगर आपको एल्किन वाले इजीली क्लियर हैं तो ये तो बहुत ही आसानी से समझ में आ जाने हैं। तो मान लो जैसे R C triple bond C H, ये एक एल्काइन है, इसके अंदर एक्स टू का एडिशन करवाया तो पहले क्या होगा, एक एक्स इधर और एक एक्स इधर, वही एंटी एंटी एडिशन केस होगा। तो इनिशियली क्या बनेगा, आर सी एक एक्स यहाँ पर, डबल बॉन्ड सी एच और एक एक्स यहाँ पर। एक बार एक्स टू का एडिशन हो गया अपोजिट डायरेक्शन में, वही साइक्लिक हेलोनियम आयन इंटरमीडिएट बन के नॉन क्लासिकल कार्बोकेटायन मैकेनिज्म से। अब एक बार और एक्स टू का एडिशन हो जाएगा, क्यों, तो एक एक्स यहाँ पर और एक एक्स यहाँ पर, तो यहाँ से कंपाउंड क्या बन गया, आर सी एक्स एक्स। देखो सिंपल सा क्या बना, one comma one two comma two tetra tetra halo alkane जो भी है, टेट्रा हेलो कंपाउंड बन गया। तो जब भी किसी एल्काइन पर एक्स टू का एडिशन आता है तो कुछ नहीं, वन कोमा वन और टू कोमा टू पे चार हेलोजन जोड़ के प्रोडक्ट लिख दो, सीधा सिंपल सा सिंपल सा प्रोसेस है। एग्जाम्पल देखो, जैसे C H three C triple bond C H, इसके रिएक्शन मैंने बी आर टू के साथ में कराई, तो प्रोडक्ट क्या लिखोगे, दो बी आर यहाँ पर और दो बी आर यहाँ पर, क्या बनेगा, C H three C B R B R B R and B R. बस ये प्रोडक्ट लिखे छोड़ देना। इसको जिंक डस्ट के साथ हीट करते हो तो ये प्रोडक्ट बनता है। अभी हमने मेथड ऑफ प्रिपरेशन में पढ़ा था ना, तो बस ये सिंपल सा प्रोसेस है, ठीक है। तो ये एक्स टू का एडिशन हो गया। अब एक लास्ट हमारा छोटा सा टॉपिक है दो मिनट का, वो क्या है, addition of H O X. Fourth number है हमारे पास में, that is addition of H O X, that is hypohalous acid. देखो एल्काइन है हमारे पास में C triple bond C H. हमें पता है कि एच ओ एक्स जो होता है वो किसका कॉम्बिनेशन होता है, एच टू ओ और एक्स टू का कॉम्बिनेशन। तो इसमें इलेक्ट्रोफाइल होता है एक्स प्लस और न्यूक्लियोफाइल हो गया एच टू ओ। तो जब एल्कीन थी तो क्या करा था हमने, एक तरफ एक्स और एक तरफ ओ एच जोड़ा था, याद करो। तो अगेन यहां पर जैसे मान लो एच ओ एक्स का एडिशन है तो पहले इधर एक्स जुड़ेगा और यहां पर ओ एच जुड़ेगा। मतलब बेसिकली एल्काइन को आप दो डबल बॉन्ड की तरह ट्रीट कर लो, मतलब दो बार एल्कीन पर जैसे एडिशन करवाते ना उसी तरीके से आप एल्काइन के ऊपर ट्रीट कर लो। मतलब फर्स्ट टाइम कराते हो तो इसको एल्कीन मानते हो, चलो एक बार हो गया, फिर एक बार और एल्कीन मान लो उसको, समझ में आ गया, क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड में दो पाई बॉन्ड्स है और दोनों पाई बॉन्ड्स के ऊपर इंडिविजुअली एडिशन करवा रहे हैं। तो पहले कंपाउंड क्या बनेगा, O H double bond C H and X. Anti addition case, एक एक्स यहाँ पर ऐड हुआ पहले एक्स प्लस और यहाँ पर ओ एच। अब ये चाहे तो यहीं पे टोटोमेरिज्म कर सकता है, बोलो ये टोटोमेरिज्म कर सकता है ना यहीं पर, तो यहाँ से कंपाउंड ये बन सकता है C double bond O C H two and X, लेकिन ये प्रोडक्ट होता है माइनर ये, और ये अनस्टेबल भी होता है। तो ये आगे फर्दर रिएक्शन करता है और वापस से एच ओ एक्स का क्या करवा लेता है, एडिशन। तो मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग अगेन वही, इधर एक्स और इधर ओ एच। कारण क्या है कि जब यहां पे पॉजिटिव चार्ज बनेगा तो इस ऑक्सीजन के लोन पेयर का प्लस एम मिल जाएगा उसको, तो प्लस एम मिलने की वजह से वो कंपेरेटिवली स्टेबल होगा, इसलिए मार्कोनिकॉफ रूल अभी भी वहीं पे फॉलो हो रहा है, जहां पे ओ एच पहले जोड़ा था सेकंड ओ एच भी वहीं पे जुड़ेगा, ठीक है। तो यहां से कंपाउंड बनेगा R C O H O H C H और यहां पे दो हेलोजन। अब हमें पता है कि एक ही कार्बन पे दो ओ एच क्या होते हैं, हाईली अनस्टेबल, तो ये एक एच टू का मॉलिक्यूल बाहर निकाल कर दे, माइनस एच टू ओ। तो जैसे ही एच टू बाहर निकला तो कंपाउंड क्या बन गया, R C double bond O C H और दो हेलोजन इसके ऊपर। बात समझ में आ गई। इस कंपाउंड को बोलते हैं alpha dihalo ketone, this is known as alpha dihalo ketone. ये प्रोडक्ट बनने वाला है। एग्जाम्पल से समझो, जैसे C H three C triple bond C H ये कंपाउंड है, इसकी रिएक्शन मैंने कराई एच ओ सी एल के साथ में, तो आपको प्रोडक्ट कैसे लिखना है, मोर क्राउडेड कार्बन पर सी डबल बॉन्ड ओ बना दो, C H three C double bond O, और जो लेस क्राउडेड कार्बन था उसके ऊपर दो हेलोजन जोड़ दो, C H C L and C. ये अल्फा डाइक्लोरो कीटोन बन गया फाइनल प्रोडक्ट। बस, तो ये चार टाइप के एडिशन हो गए आप लोगों के, और ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया। तो हाइड्रोकार्बन आप लोग अच्छे से रिवाइज करें, शीट आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है, पीडीएफ वगैरह जो भी है आप लोग डाउनलोड कर लें उसको, ठीक है, और इसको अच्छे से रिवाइज करके इसके जो भी क्वेश्चंस आप लोगों को मिलते हैं सारे अटेम्प्ट कर लें। Thank you very much.